अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ गैलेक्सी का M35 वही दूसरी तरफ moto Edge 50 neo 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में 2500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M35 को 23,499 रुपए की प्राइस में 8 GB की रैम और 256 GB storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ moto Edge 50 neo 5G को 25,999 रुपए की प्राइस में 8 GB की रैम और 256 GB storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ moto Edge 50 neo 5G में MediaTek का Dimensity 7300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M35 में सैमसंग का Exynos 1380 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ moto Edge 50 neo 5G का जो antutu score निकल के आता है वो 6,69,000 निकल के आता है, वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M35 का जो antutu score निकल के आता है वो 6,11,000 निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के GFX score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ गैलेक्सी के M35 का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है 4000 निकल के आता है, वही दूसरी तरफ moto Edge 50 neo 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है 4400 निकल के आता है। स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो डिस्प्ले के मामले में भी बेस्ट हुई आता है मोटो का Edge 50 neo 5G 6.4 inch की 1.5 के रेजुलेशन वाली POLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले के बेजल काफी कम देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M35 में 6.6 इंच की सुपर AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए, वैसे तो दोनों स्मार्टफोन में अपने अपने प्राइस में एक्सीलेंट OIS वाला कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, पर कैमरे के मामले में ज्यादा एडवांटेज आप लोगों को moto Edge 50 neo 5G के कैमरे में ही देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का सोनी का लाइट 700C का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे 13 + 10 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विद LED flash light के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से 4K video भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M35 के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8 + 2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विद LED flash light के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से 4K video भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो उसमें भी क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का Edge 50 neo 5G। 32 megapixel का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। फोन के फ्रंट कैमरे से भी 4K video आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M35 में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, पर फोन के फ्रंट कैमरे से भी 4K video record करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वही दोनों स्मार्टफोन में स्टीरियो स्पीकर के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो उसमें भी दोनों स्मार्टफोन के पास एडवांटेज देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M35 में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 25 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Moto Edge 50 Neo 5G में 4310 mAh की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, पर 68 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ गैलेक्सी के M35 में सिक्योरिटी फीचर के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Moto Edge 50 Neo 5G में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को लेने का मन बना रहे हो, कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग 2500 रुपीज ज्यादा खर्च करके Moto Edge 50 Neo 5G को ही बाई करें।